नमस्कार किसान भाईयो आज मैं आपको इस वीडियो के माद्दम से बताने वालाओं की वे सबी किसान भाई जो किसान करज माफी का इंतजार कर रहे हैं उन सब के लिए हाली की लेटेस नूज है इसलिए दोस्तों किसान भाई वीडियो को सुरू से अंतक पूरा देखी और एक लाइक जरूर कीजी दोस्तों अहम बैटक में किसान की करज माफी पर केंदर सरकार तयार लेकिन बात य आती ए कि हम किसानों को सालानत-6,000 पी-έम किसान सममान ने दी के रूम में यानि की तीन दो-दो-हजार के रूम में देंगी उदर कॉंग्रेस ने कहा ता कि हम सबी किसानों का कर्ज माप करेंगे अगर हमारी सरकार बनी थो लेकिन राजस्तान, मद्यपर्देश, 36 गड़, सहीत, अन्य राज्यों में कॉंग्रेश की सरकार बनी लेकिन जो राश्टे की त्वैंकों के किसान है उनका भी तक भी कर्ज माप नहीं हुआ तो किसान भाईयों का कहना है कि आखिर आपने जो वादा किया वो वादा आप पूरा क्यों नहीं कर रहे आखिर हमारा कर्ज आप माप करो भी या नहीं दोस्तों हम आपको बताना चाहेंगे कि तीसरे विकल के तोर पर परती एकड़ लगवक सत्रा सुरुपए देने का प्रस्ताव क्या परदान मंतरी मोदिन बैठक में ये स्पष्ट क्या कि किसानों से सम्मंदित कोई भी अन्ने योजना के सिसी में जो किसान करज मापी को छोड़ कर किसानों के लिए ऐसी योजना लाए जाए जिससे किसानों को सीधा फायदा हो देखे हैं दूसरी नूज के मादम से हम आपको बताना चाहेंगे कि देख सकते हैं कि जो भी किसान वाई करज मापी की बजाए प्रोजेक्ट पूरा करना चाहूँगा नरेंदर मोधी ने कहा नरेंदर मोधी ने कहा कि जो किसान वाई करज मापी का इंतजार कर रहे हैं उनसे अच्छा है कि किसानों के लिए इंदरा गांदी जैसे नहर योजना के रूम में जो योजनाई लागू हैं उनके रूम में ऐसी योजनाई लेके आएं जिने किसानों को सीधा सिचाई का फाय प्राइदा मिले जिससे करज माफ़्ी में किसानों का फाइदा नहीं हो सकता यह केंदर के मोदी सरकार ने कहा किसानों को 11000 क्रोड रुपे देनी की तैयारी अब बात याती है कि गन्य उत्पादन दों किसान ने उनको ग्यारा हजार क्रोड रुपे का बुखतान किया गया है और जो बाकी हैं उनका जो बकाय है उनका जल्दी उनका बुकतान किया जाएगा दोस्तो बात सीधी सी बहुत से कमेंट में किसान भायों का कहना है कि हमारा करजा माप किया जाए सैकारी बैंकों के कुछ किसानों का करज माप हुआ लेकिन किसानों का कहना यह है कि हमने राश्टी कित बैंकों से जितना भी कर्ज ले रखा है उनका कम से कम दो लाक रुपए तो कर्ज माप किया जाए दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा सेर कीजे जिससे आपकी ये बात और आगे तक पूंच सके और किसान कर्ज मापी का फायदा आपको मिल सके धन्यवाद